कॉंग्रेस निता राहूल गांदी इन दिनों तीन दिवस्य के दारनात यात्रा पर हैं ये उनकी निजी यात्रा बताय जा रही है और आध्यात्मक की खोज में राहूल गांदी यहां पोहँचे हैं और अपने आपको समय दे रहे हैं हम आपको दिखाते हैं कि राहूल गान्दी हेलीपैट पे उत्रे और सिधे केदानार मंदर पर बाबा के दर्शन की अदर्शन के बाद सीधे अपने कमरे में आ गए उसके बाद शाम को आर्थी में हिस्सा लिने के बाद उन्होंने कई लोगों से मुलाकात करी जो यात्री दूर दरास से आये थे और लाइन में लगे थे उनको चाई भी पिलाए और उनसे चर्चा भी करी वहीं यात्रा के दूसरे दिन यानि की आज राहूल गांधी ने शुरुआत की आदी शंक्राचारे की जो समाधी स्थल है वहाँ पूझा अर्चना की और उसके बाद राहूल गांधी ने यहाँ पर भंडारे का आयोजन किया जहाँ पर भक्तों ने लंबी लाइन में लगकर और काफी जोरोर से बंडारे में हिस्सा लिया और बंडारे का परशाद ग्रैंड किया देखा जासकता है सुरक्षा करंवी भी हाँ मौझूद है और भारी सुरक्षा के बीच राहूल गांधी इसी काबराने के तन में ठहरे हैं और फिरहाल विश्राम कर रहे हैं आगे के क पहना है कि राहुल गांदी एक दो दिन ओर ठेर सकते हैं और ये उनकी निजी यात्रा है इसमें फिलाल कोई कारेक्रम नहीं आया है और लगातार देखा जा रहा है कि राहुल गांदी जब से आये हैं कुछ लोग मोधी-मोधी के भी नारे लगा रहे हैं लेकिन उसको करते हुए राहूल गांदी ने यहां के युवाओं से यहां के इतीत प्रोज़ों से भी मुलाकात करी और उनसे चर्चा की। किदारनाथ से प्रवीन सेमवाल के साथ अंकित शर्मा उत्राखंड तक।